नमस्कार दोस्तों, Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषभ चौहान। देश के अंदर जल्द ही लोकसभा चुनाव दस्तक देने वाले हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए सभी राजनीतिक दल जो हैं वो अपनी तैयारियां पूरी कर चुके हैं। लेकिन आज हम उत्तर प्रदेश की ऐसी Lok Sabha सीट पर बात करने वाले हैं जिस Lok Sabha सीट पे akhileshyadav ने बीजेपी को फंसा दिया है। आज आपको उस Lok Sabha सीट के बारे में बताऊंगा जिस Lok Sabha सीट को MODI लहर होने के बावजूद भी बीजेपी अपने पाले में नहीं कर पाई थी, चाहे साल 2014 हो या फिर साल 2019। लेकिन इस सीट से जो है समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी ही सांसद बना था। साल 2014 में मुलायम सिंह akhileshyadav और उसके बाद साल 2019 में उनके बेटे, अ, akhileshyadav जो हैं वो इस सीट से सांसद चुने गए थे और वो ये सीट है उत्तर प्रदेश की आजमगढ़ सीट। दरअसल आजमगढ़ सीट जो है वो लोकसभा चुनाव के अंदर काफी ज्यादा सुर्खियों में बनी हुई है, क्योंकि अंदाजा ये लगाया जा रहा था कि इस बार akhileshyadav जो हैं वो आजमगढ़ सीट से फिर से चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन ये जो सारे कयास थे ये गलत साबित हुए और अब akhileshyadav ने आजमगढ़ सीट पे जो है धर्मेंद्र यादव को कमान सौंपी है और अ-, धर्मेंद्र यादव आजमगढ़ Lok Sabha सीट से इस बार का चुनाव लड़ने वाले हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको इस सीट का समीकरण भी बता देता हूं। तकरीबन 19 लाख वोटर जो हैं वो आजमगढ़ सीट पर आते हैं, जिसमें से 26% जो वोटर हैं वो यादव वोटर हैं, जो 24% वोटर हैं वो तकरीबन यहां पे, अ, मुस्लिम वोटर हैं। उसके बाद तकरीबन 20% जो वोटर हैं यहां पर दलित वोटर भी बताए जाते हैं। कुल मिलाकर यहां पर 19 लाख वोटर है। लेकिन यहां पर जो फैक्टर चलता है वो एम वाई का चलता है, यानी मुस्लिम और यादवों का यहां पर अच्छा खासा दबदबा है और ये फैक्टर जो है हर चुनाव के अंदर देखा जाता है। लेकिन यहां पर आपको जान के हैरानी ये होगी कि इस Lok Sabha सीट पे इस वक्त बीजेपी का कब्जा है। साल 2019 में चुनाव हुए थे, akhileshyadav यहां से जीते थे, लेकिन उसके बावजूद भी अब इस Lok Sabha सीट को बीजेपी ने अपने पाले में ले लिया है। दरअसल साल 2022 के अंदर जब, अ, विधानसभा चुनाव हुए उस वक्त akhileshyadav ने करहल सीट से जो है वो चुनाव लड़ा और वो चुनाव जीते। उसके बाद वो विधानसभा गए तो उन्हें ये लोकसभा की सीट जो है यानी आजमगढ़ सीट छोड़नी पड़ी। उसके बाद इस सीट पर दोबारा से चुनाव हुए और जब उपचुनाव हुए तो उपचुनाव के अंदर बीजेपी के प्रत्याशी दिनेश लाल निरहुआ ने यहाँ से जो है वो 8000 के करीब वोटों से विजय प्राप्त की। और उस वक्त यानी उपचुनाव में आजमगढ़ सीट पर जो निरहुआ के सामने खड़े थे वो खड़े थे धर्मेंद्र यादव। धर्मेंद्र यादव ने उपचुनाव इस सीट से लड़ा था, लेकिन उसके बावजूद भी धर्मेंद्र यादव जो हैं वो Lok Sabha सीट जो है आजमगढ़ की हार गए थे उपचुनाव के अंदर। दरअसल उस टाइम एक बड़ा कारण रहा था और ये कारण जो है अब कहीं समाजवादी पार्टी को है वो समझ में आ गया है। दरअसल गुड्डू जमाली जो कि इस सीट पर एक अहम भूमिका निभाते हैं। साल 2022 में क्या हुआ था, जब उपचुनाव हुए तो अमूमन देखा यह जाता है कि बीएसपी एक ऐसी पार्टी है जो कभी भी लोकसभा चुनाव के जब आ, सीट पर उपचुनाव होते हैं तो अपना प्रत्याशी नहीं उतारती है। लेकिन ऐसा पहली बार हुआ जब मायावती ने आजमगढ़ उपचुनाव में अपना प्रत्याशी उतारा, गुड्डू जमाली को कैंडिडेट बनाया। गुड्डू जमाली बीएसपी में शामिल हुए समाजवादी पार्टी को छोड़ के। उसके बाद बीएसपी ने उन पर भरोसा जताया और भरोसा जताने के बाद गुड्डू जमाली को जहां से वोट पड़ा वो पड़ा तकरीबन दो लाख छियासठ हजार वोट। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि गुड्डू जमाली ने जो है वो दलित वोट कितना काटा और यही कारण रहा जो समाजवादी पार्टी के हाथ से साल 2022 के उपचुनाव में आजमगढ़ सीट निकल गई और उसके बाद बीजेपी के खाते में चली गई। आ, आजमगढ़ Lok Sabha सीट की 10 की 10 विधानसभा जो है वो भी बीजेपी हार चुकी है, यानी पूरी तरह से कब्जा जो है वो समाजवादी पार्टी का माना जाता है। लेकिन यहां पर अब akhileshyadav ने बीजेपी को जो है इस सीट पर फंसा दिया है, क्योंकि इस बार धर्मेंद्र यादव को चुनाव में उतारा है और साथ ही साथ गुड्डू जमाली को समाजवादी पार्टी में शामिल कर लिया है। यानी गुड्डू जमाली जो बीएसपी से साल 2022 में कैंडिडेट थे उपचुनाव के अंदर, वो अब समाजवादी पार्टी के अंदर शामिल हो चुके हैं और उन्हें समाजवादी पार्टी ने एमएलसी भी बना दिया है। गुड्डू जमाली जो हैं एक आजमगढ़ के एक बड़े नेता माने जाते हैं, उनका क्षेत्र के अंदर काफी ज्यादा दबदबा है और इसी चीज का फायदा जो है वो अब आजमगढ़ सीट पर akhileshyadav ने जो है वो उठा लिया है गुड्डू जमाली को अपने पाले में कर कर। और इसी के बाद से अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि निरहुआ जो है वो इस बार इस सीट पर फंस गए हैं, क्योंकि साल 2019 में जब चुनाव हुए थे तब निरहुआ ने यहां से हार का मुंह देखा था और साल 2022 में जब उपचुनाव हुए तब यहां से निरहुआ ने जीत का मुंह देखा और महज 8000 वोटों से जीत प्राप्त की थी। लेकिन सबसे ज्यादा जो अहम भूमिका निभाई थी वो निभाई थी गुड्डू जमाली ने। गुड्डू जमाली ने काफी ज्यादा दलित वोट काटे थे, यहां तक कि सूत्रों के मुताबिक उन्हें मुस्लिम वोट भी जो है वो इस सीट पर पड़ा था। लेकिन यहां पर एक कमाल और हो चुका है।
आजमगढ़ सीट पर एआईएमआईएम के प्रदेश अध्यक्ष शौकत अली खां जो है वो भी चुनाव लड़ सकते हैं। और एआईएमआईएम एक ऐसी पार्टी है जो मुस्लिमों का आ, अपने आप को हितैषी बताती है और मुस्लिमों के लिए काम करने की बातें करती है, यानी वो अपने आप को एक मुस्लिम पार्टी बनाती है। और इस सीट से शौकत अली खान के चुनाव लड़ने की भी खबरें आ रही हैं। लेकिन अगर शौकत अली खान चुनाव लड़ते हैं तो फिर इस सीट पर और भी ज्यादा मुस्लिम वोट कटने वाला है। लेकिन यहां पर गुड्डू जमाली को अपने पाले में कर कर इस सीट पर akhileshyadav ने पूरा पूरा प्लान बना लिया है कि इस बार आजमगढ़ सीट को जो उन्होंने गवाया था उसे अपने पाले में लाकर जरूर मानेंगे, क्योंकि साल 2014 में मुलायम सिंह यहां से जीते थे, 19 में akhileshyadav यहां से जीते थे, यहां तक कि दसों की दस विधानसभा जो है वो बीजेपी यहां से हार चुकी है। समाजवादी पार्टी का गढ़ है लेकिन बीजेपी के हाथों में है। पर akhileshyadav ने पूरा का पूरा प्लान बना लिया है कि इस बार जो है हम इस सीट पर फिर से चुनाव लड़ेंगे, धर्मेंद्र यादव को ही मैदान में उतारेंगे और लेकिन अपने पाने में करेंगे। और ये जो सबसे ज्यादा इस सीट पर बड़ा खेल होगा वो खेल होगा गुड्डू जमाली के कारण, क्योंकि गुड्डू जमाली फुल सपोर्ट के साथ इस बार समाजवादी पार्टी को सीट पर चुनाव लड़ाएंगे। पहले वो खुद लड़े थे लेकिन अब समाजवादी पार्टी को चुनाव लड़ाएंगे और शायद यही कारण है जो akhileshyadav इस सीट को निकाल सकते हैं और निरहुआ जो है वो इस सीट पर फंस गए हैं। लेकिन जब से धर्मेंद्र यादव को इस सीट से उम्मीदवार बनाया गया है तो तब से निरहुआ के बोल भी कहीं ना कहीं बिगड़ने लगे हैं और वो akhileshyadav पर तंज कस रहे हैं, akhileshyadav पर आरोप लगा रहे हैं कि akhileshyadav को अगर कोई यादव ही लड़ाना था तो फिर अपने परिवार से क्यों लड़ाया, कोई और यादव नहीं है क्या, इस तरह की बातें करने लगे हैं निरहुआ। लेकिन यहां पर इस Lok Sabha सीट पर अब चुनाव जो है वो काफी दिलचस्प होने वाला है। देखने वाली बात यह होगी क्या बीजेपी अपनी पाले में इस सीट को रख पाएगी या फिर अपने गढ़ को समाजवादी पार्टी फिर से पालेगी। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग यहां पर चुनाव होने वाला है। लेकिन चुनाव के बाद यह पता चल पाएगा कि आजमगढ़ सीट जो है वो किसके पाले में गई है। लेकिन आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि आजमगढ़ सीट से इस बार निरहुआ जीतेंगे या फिर धर्मेंद्र यादव जो है वो अपनी हार का बदला लेंगे? एक बार कमेंट्स बॉक्स में हमें जरूर बताना। और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए, लोकसभा चुनाव से जुड़ी अपडेट्स के लिए Aaryaa News को भी फॉलो कर लेना। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में। जय हिंद।